आज हम सूजी का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता लेके आए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा कम तेल में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। इसे आप झटपट पंद्रह मिनट में ही आप बना सकते हैं। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो यहाँ पे हमने एक पैन में एक छोटा चमचा सरसों का तेल डाला है और जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमें एक चम्मच यहाँ पे सरसों डाल रहे हैं और सरसों के चटकने के बाद ही हमें डाल देना है यहाँ पे एक चम्मच ज़ीरा और दोनों को अच्छे से भून लेना है। जब ये दोनों ही अच्छे से चटक जाएंगे तो उसके बाद हमें डालना है एक चम्मच तिल। तीनों की ही क्वांटिटी एक ही रहेगी तो हमें एक एक चम्मच तीनों को ही डाल देंगे। अच्छे से तिल भी हमारे चटक चटक चुके हैं। तो अभी हम डाल रहे हैं दो हरी मिर्च जो हमने अच्छे से छोटी छोटी काट ली है और इसको दो से तीन मिनट ऐसे ही हमें पकाना है। तो इसके बाद हम डाल रहे हैं पानी। तो ये ध्यान रखना है आपको, जितनी आपने सूजी ली है उसके दो गुना में पानी रखना है। तो हमने एक छोटा बाउल सूजी लेनी है तो उससे हमने दो बाउल पानी डाल दिया है और उसमें डाल रहे हैं हम अपने टेस्ट के अनुसार आप नमक ले सकते हैं और आधा चम्मच से कम हम डाल रहे हैं यहाँ पे काली मिर्च पाउडर। दोनों अच्छे से हमें एक उबाल आने के बाद सूजी को भी हम पानी में ऐड कर देंगे और जैसे ही आप सूजी डालोगे उसको हमेशा आपको लगातार चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े और अच्छे से ये पानी को अच्छे से सोख ले और सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। तो इसको चलाते जाना है जब तक पानी अच्छे से सूख ना जाए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि मेरा नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो अभी हमारा देखिए सूजी अच्छे से फूलने लगी है और पानी अच्छे से सूख चुका है। तो इसको लगातार हमें जब तक चलाना है जब तक ये पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए, इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, पूरी तरह से हमें इसको पानी को सुखा देना है। तो लगातार हमें इसको चलाते रहना है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो एक बार आप ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई करिए, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो ये देखिए हमारी सूजी अच्छे से इतने अच्छे से फूल चुकी है कि ये अब ये पैन को भी छोड़ने लगी है। तो पैन से अब ये अलग होने लगी है। तो ये एकदम हमारा तैयार हो चुका है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे अलग प्लेट में और इसको हमें थोड़ा फैला देना है ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। तो बिल्कुल अच्छे से हमें इसको ठंडा कर लेना है, गर्म में नहीं करना है। हमने ये तीन आलू ले लिए थे जिन्हें अच्छे से उबाल के हमने फ्रिज में रख दिए थे ताकि इसका मॉइस्चर अच्छे से सूख जाए। बाहर रखेंगे तो इसमें पानी छोड़ देता है, तो हमने अच्छे से फ्रिज में इसको रख दिया था। और अब निकाल के इसी पेस्ट में हम इसको आलू को अच्छे से कद्दूकस करेंगे। कद्दूकस हम इसलिए करेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली या इसमें लम्स ना आए, वो अच्छे से एक ही प्रॉपर जो पेस्ट बन के रहे। तो इस तरह से हम इसको आलू को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और अच्छे से गूँथ लेना है हमें और इसको दो से तीन मिनट अलग छोड़ के फिर हमें इसको, फिर हमें इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने दो शेप बनाएँगे। देखिए, पहले हम इसको छोटा सा लोई लेके इसकी थोड़ा सा पेस्ट लेके इसको अच्छे से रोल करेंगे। तो आप हाथों पे हल्का सा घी लगा लीजिए और तब इसको रोल करना स्टार्ट कीजिए। या तो आप चकले पे भी कर सकते हैं या नीचे ही आप बड़ा रोल बना के, तो इस तरह से हम इसको रोल बना के कट कर देंगे। छोटी छोटी शेप में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी शेप। तो इस तरह से जब हम कट करेंगे तो दोनों तरफ से टैप टैप करके इसको थोड़ा सा चपटा कर देंगे। तो इसी तरह से हमने दूसरा रोल भी ले लिया है और इसको इसी तरह से हम कट कर देंगे। तो यहाँ मैं एक रोल बड़ा बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ नीचे ले लिया है। तो इसी तरह से यहाँ पे इसको हमें फिर से इसी तरह से कट करना है। देखिए कितनी बढ़िया शेप बन के तैयार हुई है और जब ये फ्राई करके निकालेंगे तो हम बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो इस तरह से हमने एक शेप में ये बना लिया और दूसरा हम बना रहे हैं छोटे छोटे बॉल्स। तो आप ये गोल शेप में भी बना सकते हैं। तो दोनों ही शेप में मैंने ये बनाए हैं, देखिए बन के तैयार हो चुके हैं। तो अभी हम इनको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने पैन में पहले ही ऑयल रख दिया था अच्छे से गर्म होने के लिए। आप रिफाइंड oil भी ले सकते हैं, यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है। तो इनको धीरे धीरे हम इसमें तेल में छोड़ना स्टार्ट करेंगे और इनको ज़्यादा हिलाएंगे नहीं। तो इसी तरह से हमें एकदम मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से फ्राई करना है। पहले हमें पूरी तरह से गर्म oil कर लेना है, फिर उसके बाद हमें थोड़ा सा लो फ्लेम पर करके इसको फ्राई करना है। तो हमने दोनों तरह की शेप को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो रंग भी देखिए कितना अच्छा आया है, एकदम सुनहरी। तो ये अंदर से एकदम सॉफ्ट होते हैं और ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहते हैं। तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं आपको। तो चलिए इनको हम धीरे धीरे करके निकाल लेते हैं। तो अलग प्लेट में हम ये सारे बॉल्स को अच्छे से निकाल लेंगे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और प्लीज़ वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो हमारी ये क्रिस्पी बॉल्स बिल्कुल बनके तैयार हैं और कितनी ज़्यादा ये टेस्टी लग रही हैं देखने में ही। तो बहुत ही अंदर से एकदम सॉफ्ट है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी। तो यहाँ हम खट्टी मीठी चटनी के साथ इस, इसको हम सर्व करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं प्लीज़ कि ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी या हमारी जो और वीडियोज़ हैं आपको रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और thank you for watching.